कि नमस्ते बिद्यार्थियों मैं विशाल दुबे कन्या हायर शेकंडरी स्कूल हर रही से आज हम विज्ञान का पहला चेप्टर कध्यन करेंगे पहला चेप्टर जो की है हमारे आसपास के पदार्थ तो हमारे आसपास के पदार्थ से क्या आसा है matter in our surrounding इसमें हमारे आसपास से तत पर है कि जैसे अभी आप घरों के अंदर होंगे तो आपके घरों में कमरे होंगे और कमरों में बहुत सारा समान आप देख रहे होंगे जैसे कि टीवी हो गया आपका पलंग हो गया खुरसी जिन में जो भी बरतन बस्तुएं हैं तो ये जितनी भी चीजे हम आसपास देखते हैं वह है पदार्थ से बनी होती हैं पदार्थ किसी भी बस्तु का सबसे सूक्ष्मतम करण होता है जिसके द्वारा उस बस्तु का निर्माण होता है और यहां पे जैसे कि आप देख रहे है कि हमारे चारो और नजर दोड़ाने पर हमें विविन प्रकार की बस्तु ही नजर आती है जिनका आकार आकरती और बनावट अलग अलग होता है इस विस्व में प्रत्तेग बस्तु जिस सामगरी से बनी होती है उसे वैग्यानिकों ने पदार्थ का नाम दिया है तो वह भी वस्तु जो बिल्कुल सूख्थम कर्ण से बनी है जिसको हम खुली आँकों से देख पा रहा है उसे हम पदार्थ कहते हैं जिस हवा में हम सांस लेते हैं जो भोजन हम खाते हैं फत्तर बादल तारे पौधे पसू यहां तक की पानी की एक बूंद रेत का कर्ण यह सभी कुछ इस्थान घेरती हैं तो जितनी भी वस्तु यहां पे अभी चर्चा हुई है आप अपनी बुक में देख रहे होंगे वो सारी वस्तुएं पदार्थ से बनी हैं और उनमें कुछ मात्रा बजन या द्रब्मान होता है द्रब्मान का मतलब होता है बजन से उसमें जो मा प्राचीन काल से ही मनुस अपने आस पास को समझने का प्रयास करता है आ रहा है और भारत के प्राचीन दारशनिकों ने पदार्थ को पांच मूल तत्वों में परगी कृत किया था तो लंबे समय से जब से मनुष्ट का उद्भव हुआ है तब से बहुत ही जादा वह क्रिया सील या हम कहें एक्टिव रहा है और उसमें सजनात्मक्ता का गुड़ पाया जाता है वह खोजी प्रवत्ति का है मनुष्ट जैसा कि आप सभी जानते हैं तो हमेशा मनुष्ट की यह चाहा रही है वह चीजों को अच्छे से अच्छे तरीके से जानना चाहता रहा है तो उस समय के जो प्राचिन समय में जो रिसी मुनी या उस समय के जो पढ़े लिखे विद्वान रहे जिनको हम दार्सनिक कहते हैं उन्हों उन्होंने जो पदार्थ होता है उसको पांच भागों में बाटा था और कहा था कि उनका जो नाम उन्होंने दिया था पंच तत्व दिया था उनके अनुसार इन्हीं पांच तत्वों से पूरी दुनिया का निर्मान हुआ है तो वो जो पांच तत्वों है वो कौन-कौन स चाहे वे सजीव हों या निर्जीव, उस समय के यूनानी दार्शिकों ने भी पदार्थ को इसी प्रकार बरगी करित किया था, आधुनिक बैग्यानिकों ने पदार्थ को भौतिक गुण धर्म एवं रासानिक प्रकरती के अधार पर दो प्रकार से बरगी करित किया था, कित जाते हैं एक होता है भौतिक गुण और दूसरा होता है रासानिक गुण तो भौतिक गुण क्या है जो मतलब आखों सो हम जिसको देख सकते हैं हाँ से छू सकते हैं है ना यह उसके भौतिक गुण हो गया और रासाइनिक गुण की वह दूसरे पदार्तों से किस प्रकार से रासाइनिक क्रिया करता है या जो भी परिवर्टन हम उसमें जो कि हमको दिखाई नहीं देते हैं पर होते हैं वह रासाइनिक गुणों के अंतरगत आते हैं अब पदार्त संबंदी आपकी कि अताब में जैसे एक चित्र बना हुआ है ये देखिए इस चित्र में आप देख रहा होंगे तीन बीकर रखे हुए हैं इदे में पानी भरा हुआ है और इस तीनों में आप देखिए तो नमक डाला गया है ठीक है तो इस प्रकार से पदार्थ में आपका जल्वी आता है नमक भी आता है यहां तक कि यह जो बीकर है वहेवी पदार्थ से ही बना है तो अब आगे हम और जानकारी उठाएंगे पदार्थ के वारे में तो सबसे उपर आब आप देख रहे हो एक दसंबलो एक क्या लिखा है आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा पदार्थ का भौतिक सरू तो अभी हमने जैसे की पढ़ा की पदार्थ में दो प्रकार के जो है गुण धर्म होते हैं पहला है भौतिक प्रकार के दूसरा है रास्तानिक प्रकार के तो सबसे पहले हम भौतिक प्रकार के गुण धर्मों की जानकारी प्राप्त करेंगे तो एक दसंबलो एक एक में द ब्रोटान न्यूट्रान परमाडू कहते हैं जो आठवी तक की बिग्ञान में साधा पढ़के आ चुके होंगे तो पदार्थ सबसे छोटा कर नहीं है दुनिया में सबसे छोटे करण की स्रेड़ी में आप अभी बरतमान में इलक्टरान प्रोटान न्यूटरान आते हैं किसी भी पदार्थ का जो सबसे छोटा कण है वो परमाडू है और परमाडू भी तीन और छोटे कणों से मिलकर के बना है जिनको आप प्रोटान न्यूटरान और इलक्टरान कहते हैं तो जो पदार्थ है वह कणों से मिलकर ब पदार्थ के कोई तीन भौतिक गुड लिखिये ऐसा अगर कुश्चन आ गया तो पहला गुड क्या लिखोगे आप कि पदार्थ कड़ों से मिलकर के बना होता है इसको समझाने के लिए कुछ और सब्द लिखे हैं कि बहुत समय तक पदार्थ की प्रकरती के बारे में दो वि चार धारा का मानना था कि पदार्थ रेत की तरह के कड़ों से मिलकर बने होते हैं आईए एक क्रिया कलाप के द्वारा पदार्थ के सरूप के बारे में यह है निर्णा करते हैं कि यह सतत हैं या कड़ों से मिलकर के बने हैं तो देखो यहाँ पे एक छोटा सा क्रिया कलाप उन्होंने लिखा है क्रिया कलाप 1.1 तो इस क्रिया कलाप में हम देखते हैं क्या लिखा है कि 100 ml का बीकर लेना है आपको कितने ml का 100 ml का बीकर लेना है और इस बीकर को जल से आधा भरकर जल के इस्तर पर निसान लाते हैं मतलब देखो जो बीकर होगा बीकर में निसान होंगे चैसे कि यहां पर दिया है यह चित्रा आप देख रहा होंगे मैं आपको दिखा देता हूँ जूम करके यह आपका वीकर है और बीकर में आपको 100 ग्राम या 100 ml जल लेना है तो बीकर में तो एक स्केल भी बना होता है और उसमें ml लिखे होते हैं एक से 100 तक और जादा भी लिखे होते हैं जित्ता बड़ा बीकर होता है उसे साफसे उसमें रहता है एक लीटर के भी होते है आधा लीटर के भी होते है 100 ग्राम का भी बीकर होता है तो बीकर का अपना एक साइस होता है तो उसमें एक scale बना होता तो उस scale के आधार पर आपको पानी भरना है और लगवक 100 ml पानी लेना है जैसे कि ये beaker आपको दिखरा है चित्र में ऐसे ही होते हैं ठीक है आगे बढ़ते हैं उसके बाद बीकर को भरना है आधा भरना है लगवक बतला बीकर जो है वो 200-500 ml वाला बीकर लेना है और उसमें 100 ml पानी भरना है तो वो आधा भर जाएगा ठीक है फिर दिये गए नमक या सक्कर को काच की छड़ की मदद से जल में घोलना है तो आपको कुछ मात्रा में नमक या सक्कर ले है यहाँ पे और फिर उसके बाद की अधर आप देख रहा होंगे यह कांच की छड़े इसके माध्यम से आपका जो नमक है वो जल में घोला जाएगा ठीक है अब आगे वड़ते हैं तो यह काम हो गया आपका फिर आगे आजाते हैं अपना फिर क्या कह रहा है वो कि जल के इस चड़ से उसको गोल गोलना है और घोलने गद उसको छड़को अलग रखके थोड़ी देर इंतजार करना है जिब पानी अपने लेवल पर आ जाए उसके बाद हमको डिशो इसकेवी होता क्या सक्कर घुलने के वाद थोड़ा सा धुंदला या आपको गंदा दिखाई देगा और थोड़ा सा आपको उसमें उस तरब जो पारदर्सी ता जो पानी की है वो कम हो जाएगी वो अपारदर्सी होने की स्थिति में जाएगा तो उसमें जो धुंदला पन है वो नमक्या स और पानी के स्तर में कोई बदलाव आया या पानी का जो पार दर्सिता है उसमें क्या बदलाव आया ऐसे चार-पांच कोश्चन उठके सामने आएंगे तो मैं आपको बता दूँ कि जो नमक या सक्कर है वो पहले तो गुलके उनके जो छोटे-छोटे काण है वो उन इस्था पानों में वो सक्कर के कंड या नमक के कंड चले जाते हैं और इस तरह से वो गायब हो जाते हैं पानी में लेकिन पानी की जो पारदर्सिता है वो कम हो जाती है पानी में अब ज्यादा पारदर्सी नहीं रहता और पानी की थोड़ी से मात्रा भी बढ़ जाती है बीकर में अगर आपने नाप के पानी लिया है तो है ना इन प्रस्नों के उत्तर पाने के लिए हमें यह है विचार को स्विकार करना होगा कि सभी पदार्थ कडों से बने होते हैं और उप्यूक्त किरिया कलाप में चम्मच में रखी हुई नमक किया सक्कर अब पूरे पानी में घुल गई है जैसा कि आप देख रहे हैं तो यह मैंना आपको बता दूँ इक यहां लाइन में क्ये लिखा है कि जो एक हजार एमेल ब्रावरे एक लीटर या एक मिली लीटर कुछ होता है ठीक है एक लीटर पानी कितने के वरावर होता है एक हजार एमेल के वरावर होता है है ना तो यह यहाँ पर आपका दिया है मातरक उसके बाद अपन आ जाते हैं चित्र में जैसा कि आपका वीकर का चित्र दिया है आपका इसमें हमने क्या किया था बीकर में पानी लिया था 100 ml, नीला रंग का आपको पानी दिख रहा होगा बीकर में, फिर उसके बाद second चित्र में हमने क्या किया, उस 100 ml पानी में जो है वो आपका चमस से आपका नमक या सक्का डाला, और फिर तीसरे वाले चित्र में एक काच की छड़ दे करके उसको गोल घोल दिया, ठीक है, और फिर उसका अब लूप अन क्या, तो मैंने बताया आपको क्या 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 अब लोप अन क्या और तो यहां पर अब हम आगे वखते हीं, अगला आता है, जो second है की जो पदार्त के कण कितने छोटे होते हैं, तो पदार्त के कण का साइच की जानकारी क कि यहां दिया है कि उनका साइज किता होगा कि कोई भी पदार था वो कितना छोटा हो सकता है उसको लेकर एक और किरिया कलाप यहां दिया है क्या लिखाया उसमें कि potassium permagnate के 2 या 3 crystal को 100 ml पानी में घोलेंगे है ना और इस घोल में से लगभक 10 ml घोल निकाल कर उसे 90 ml जल में मिला देंगे फिर इस उप्यूक्त घोल में से 10 ml निकाल कर उसे भी 90 ml जल में मिला देंगे और इसी प्रकार इस घोल को 5 से 8 वार तक तनूकृत करते रहेंगे क्या जल अब भी रंगीन है जैसा कि ये चित्र दिया है इससे हम समझेंगे सबसे पहले हमको क्या लेना है बच्चो 100 ml पहले एक बीकर लेंगे और बीकर लगबग 200 ml का होगा जिसमें हम आधा उसको भरेंगे तो 100 ml हमारा पानी हो जाएगा चित्र में दिया है ना अब उसके बाद फिर एक चम्मत जो है वो पोटेशं पर मेंगनेट डालेंगे फिर उसको गोल गोल गोलेंगे और उस 100 ml से जैसा कि यह तीर का निसान दिख रहा है उस 100 ml से हम 10 ml लिका लेंगे एक परकनली में और उसको हम अगले बीकर में डाल देंगे मतलब पहले उस वीकर में भी पानी लेंगे लगभग 90 ml और ये जो नया वाला पानी है जो वाला वो उसमें डाल देंगे तो ये फिर सस्वा हो जाएगा उसके बाद फिर उसमें से क्या करेंगे हम फिर 10 ml परकनली से लिका लेंगे तो ये जो लाष्ट के तीन वीकर है एक दो तीन उनमें हम पहले 90 ml पानी ले लेंगे और फिर जो हमारा जो दूसरे नंबर का वीकर था उसमें से 10 तीसरे में तीसरे से 10 चौथे में और चौथे से 10 पाँचवे में तो आप देख रहा होंगे चित्र में कि जो सबसे पहला वाला था बिल्कुल उसमें सुद्ध पानी था सेकंड वाला मां जादा पर पोटेश्यम पर मेगनेट के कारण वो जादा बहुत अधिक घना लाल था फिर उसके बाद बैंगनी था और धीरे धीरे उनका जो बैंगनी रंग है हर बीकर के साथ कम होता गया है ठीक है तो यह एक तरीका था तो हमको हर बीकर में जो रंगीन पानी का जो रंग है वो फीका होते हुए नजर आता दिख रहा है ठीक है अब इसको और आगे समझ लेते हैं क्या है तो यह प्रियोग दर्साता है कि पोटेश्यम परमेंगनेट के बहुत छोटे से कणों से पानी की बहुत अधिक मात्रा लगभग एक लीटर भी रंगीन हो जाती है इससे हम यह निसकर्श निकाल सकते हैं कि पोटेश्यम परमेंगनेट के केवल एक क्रिश्टल में कई सूक्ष्म कण होते हैं और यह कण छोटे छोटे कणों में विभाजित होते रहते हैं अन्ध तह एक स्थिती में ये कड और चोटे भागों में विभाजित नहीं किये जा सकते पोटेशियम पर्मेंगनेट की जग है 2 ml डेटाल से भी यह किरियकल आप हम घर में कर सकते हैं जैसे अगर पोटेशियम पर्मेंगनेट नहीं है तो डेटाल तो हो गई घर में तो उससे भी आप ऐसा कर सकते हो लगातार तनुकृत होने पर भी उसकी जो महक है वो हमें मिलते रहती है तो अंत में जो नीला डब्बा है उसमें क्या लिखा है देखो ध्यान से की पदार्थ के करण बहुत छोटे होते हैं इतने छोटे की हम कलपना भी नहीं कर सकते हैं मतलब हम उसका साइज भी नहीं बता सकते ठीक है तो पदार्थ के करण के अब देखो दो हो गया की पदार्थ के करण बहुत छोटे होते हैं ठीक है और पहला वाला क्या था अपना कि जो पदार्थ है वो कड़ों से मिलकर के बना होता है पहला गुण ये हो गया दूसरा गुण क्या था कि जो पदार्थ के कड़ों होते हैं ये बहुत ही छोटे होते हैं और अब आगे क्या आएगा फिर अब हम जानेंगे पदार्थ के कड़ों की विसेस्ता अभी हम पदार्थ की बिसेस्ता जान रहे थे तो पदार्थ की दो बिसेस्ता हमने जान ली पहला कि पदार्थ कणों से मिलकर के बना है और दूसरा पदार्थ के कण बहुत छोटे होते हैं तो ये हो गई पदार्थ की दो बिसेस्ता है अब पदार्थ के जो कण है मतलब कि प आन्यवाद